हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मैं आपकी सलोनी मिस फिर से आ गई हूँ और आज हम शुरू करेंगे आपका पहला Chapter Building With Bricks। तो Magnet Brains में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम, जैसे मैंने बताया था कि पिछले lecture में मैंने आपको पूरा क्या-क्या बताया था, मैंने आपको बताया था कि आप जो ये Class 4th में आए हो, नई नई class है, मज़ा तो बहुत आ रहा होगा, लेकिन एक बार पढ़ाई शुरू कर लें हम। तो क्या पता करा था हमने पिछले lecture में कि एक्चुअली आपकी जो Maths की बुक है इसमें कितने चैप्टर्स हैं। तो टोटल 14 चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं Class 4th Maths में, और उन 14 चैप्टर्स के बारे में थोड़ा-थोड़ा मैंने आपको सारी इंफॉर्मेशन दे दी थी। तो आज से हम उसका पहला Chapter शुरू कर रहे हैं जिसका नाम क्या है, Building With Bricks। तो आपको तो ये भी पता होना चाहिए कि बिल्डिंग का क्या मतलब है, विथ का क्या मतलब है और ब्रिक्स का क्या मतलब है। तो कौन बताएगा मेरे को, जल्दी से हाथ ऊपर करो कि Building With Bricks जो आपका ये पहला Chapter है तो इसका मतलब क्या है, इसमें हम Chapter में क्या पढ़ने वाले हैं। तो इस Chapter में क्या-क्या चीजें हम पढ़ने वाले हैं वही यहाँ पे मैंने लिख रखी है कि जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो हम कवर करेंगे। तो वो क्या पॉइंट्स हैं वो यहाँ पे 1 से 7 तक लिखे। पर मेन मुद्दा तो ये है कि यार ये Building With Bricks, देखिए वो भी सोच रहा है, ये देखिए ये भी सोच रहा है कि ये है क्या एक्चुअली Building With Bricks। तो बता दो, आप लोग तो बहुत स्मार्ट हो, थर्ड class में टॉप करके आए हैं हम, है ना, बहुत अच्छे मार्क्स आए थे, फोर्थ class में भी अच्छे मार्क्स लाने हैं। तो बिल्डिंग मतलब बनाना, है ना, एक बिल्डिंग का मतलब होता है बिल्डिंग खड़ी हुई है, है ना, यानी कि बहुत बड़ा मकान बना हुआ है। एक बिल्डिंग का मतलब होता है बनाना। विथ ब्रिक्स मतलब ब्रिक्स की हेल्प से। अब ब्रिक्स क्या होती है मैम और ब्रिक्स की हेल्प से हमको क्या बनाना है, तो थोड़ा सा सब्र करो, सारी चीजें मैं आपको समझाऊंगी बिल्कुल। पहले मैं आपको बता दूं कि आपको इस Chapter में क्या-क्या चीजें आप पढ़ोगे। अगले lecture में मैं क्या बताऊंगी कि एक्चुअली ब्रिक होता क्या है, है ना। छोटे-छोटा हम बिल्कुल सब कुछ पढ़ते हुए चलेंगे ताकि आपको कोई भी डाउट ना बचे, आपको full out of full marks आ जाएंगे फिर। तो देखिए, what we will study in this chapter। वो सोच रहा है कि इस Chapter में मेरे को एक्चुअली पढ़ना क्या है। तो देखिए, bricks pattern for Jagriti school, यानी कि ये जो आपकी Maths में पहले ही पेज पर जो जागृति स्कूल का एक बॉक्स बना हुआ है वो हम पढ़ेंगे। हम पढ़ेंगे how to draw a brick, यानी कि ब्रिक को हम ड्रॉ कैसे करते हैं। हम पढ़ेंगे a wall that will not fall. Wall का क्या मतलब होता है, दीवार। तो ऐसी दीवार जो कभी ना गिरे, तो ऐसी कैसी दीवार होती है, तो वो हम उसमें जानेंगे। फिर हम देखेंगे डिफरेंट वॉल पैटर्न्स, यानी कि अलग-अलग दीवार के पैटर्न्स, अलग-अलग तरह की डिजाइन्स जो दीवार पे बनाते हैं, कैसे बनाते हैं वो हम इसमें जानेंगे।
अगली चीज हम देखेंगे लुकिंग थ्रू अ ब्रिक जाली, यानी कि जाली क्या होती है और ब्रिक की जाली क्या होती है, अलग से मैं आपको समझाऊंगी सारी चीजें। फिर अ स्पेशल आर्क, आर्क क्या होता है और स्पेशल क्या है, उसमें स्पेशल तरह की कुछ अलग होती है क्या, वो सब हम पढ़ेंगे इस वाले टॉपिक के अंदर। फिर एंड में आपके लास्ट, लास्ट पेज पे, इस चैप्टर के लास्ट पेज पे दिया हुआ है मेंटल मैथ की एक प्रॉब्लम, जिसमें भजन, भजन नाम का एक इंसान है। वो भजन नाम भजन करने वाले भजन नहीं है, है ना, जो मंदिर में होते हैं। भजन एक पर्सन का नाम है। तो भजन बाइज अ ब्रिक, यानी कि भजन ब्रिक्स खरीदने जाता है तो वो क्या है, कितने पैसे देकर आएगा, क्या करेगा, वो सारी चीज़ें हम यहाँ मेंटल Maths में करेंगे सॉल्व। तो देखिए यहाँ पे एक आपको ये भी दिख रही होगी पिक्चर जिसमें कोई क्या है, ये कुछ रख रहा है। तो देखने के लिए तो मैं बता दूं कि एक ब्रिक ऐसी दिखती है। अब उसको प्रॉपरली क्या होती है, क्या डेफिनेशन है उसकी, कोई पूछे तो आप कैसे समझाओगे कि ब्रिक क्या होती है। आपका दोस्त ही पूछने लगे अगर, तो क्या करो, आपके ना सलोनी मैम के पास चले जाओ, उनको सब पता है, है ना, सलोनी मैम ने वीडियो में समझा दिया है। तो देखिए क्या है यहाँ पे, ये इस तरह का दिखने वाले को हम बोलते हैं ब्रिक। ब्रिक को हिंदी में क्या बोलते हैं, ईंट भी बोलते हैं, जिससे आपके घर बने होते हैं। इसको बहुत अच्छी तरीके से हम अब अगले lecture में जानेंगे। आज हमने ये जान लिया कि इस चैप्टर में हमको मेन मेन क्या चीज़ें पढ़नी है। तो जल्दी से मिलते हैं अगले lecture में। मम्मी से बोल दीजिए कि सलोनी मैम का दूसरा वीडियो लगा दो जिसमें वो क्या पढ़ाएंगी, व्हाट इज ब्रिक। तो मिलते हैं जल्दी से, बाय बाय।